लोटस फंड्स की तरफ से आज सोमवार 17 अक्टूबर 2022 के दिन आप सभी को सुप्रभात।
आज एक ताज़े हफ्ते की शुरुआत करते हुए हमें लगता है कि बेंचमार्क निफ्टी फिर गैप डाउन ओपन खुल सकता है, जहां पर वॉल स्ट्रीट की पिछले शुक्रवार की गिरावट को मिरर कर सकता है। वॉल स्ट्रीट पिछले शुक्रवार के व्यापार में नीचे देखने को मिला क्योंकि हॉटर देन एक्सपेक्टेड इन्फ्लेशन सितंबर महीने के लिए देखने को मिला और जिसकी वजह से अब फेडरल रिजर्व शायद निश्चित रूप से इस बार रेट हाइक कर सकता है। शायद 75 बेसिस पॉइंट की रेट हाइक नवंबर महीने में हो सकती है और 50 बेसिस पॉइंट की दिसंबर महीने में। कोई कोई नकारात्मक निवेशक तो ये भी कह रहे हैं कि शायद 100 बेसिस पॉइंट से भी रेट हाइक हो सकती है। ऐसा खासकर तभी देखने को मिल सकता है क्योंकि US non farm payroll numbers भी सितंबर महीने के लिए अच्छे आए हैं। इसलिए भारी उथल पुथल नियर टर्म में देखने को मिल सकती है क्योंकि बहुत खुदरे बड़े सेशन देखने को मिल सकते हैं दलाल स्ट्रीट पर। हमारे कॉल ऑफ द डे अनुसार निफ्टी में डगमगाहट नजर आ सकती है क्योंकि इन्फ्लेशन के डीमंस रिसेशन के खतरे को बढ़ाते जा रहे हैं। यूरोपियन यूनियन के तकलीफ की वजह से भी बेंचमार्क निफ्टी नेगेटिव बायस के साथ व्यापार कर सकता है। अब रिसेशन के डर की वजह से क्यू टू अर्निंग सीजन पर भी इसका नकारात्मक परिणाम पड़ सकता है। टेक्निकली निफ्टी के लिए इमीडिएट डाउनसाइड रिस्क 16,747 मार्क पर 16,747 मार्क के नीचे भारी गिरावट का डर हो सकता है। अब केवल 17,429 मार्क के ऊपर ही पूरी तरह से तेजी की पुष्टि हो पाएगी। निफ्टी का इंट्राडे सपोर्ट 16,941 मार्क पर। अब निफ्टी और बैंक निफ्टी के लिए अहम trades. Nifty closing price 17,186, current market price पर बिकवाली, स्टॉप 17,651, लक्ष्य 17,007 और उसके बाद 16,941, आक्रामक लक्ष्य 17,757 मार्क पर। Bank Nifty closing price 39,306, 39,400 से 39,500 जोन में बिकवाली, स्टॉप 40,359, लक्ष्य 39,818 और उसके बाद 38,200, आक्रामक लक्ष्य 37,387 जोन में। आज आने वाले अहम क्यू टू परिणाम ACC, CAMS, Can Fin Homes, Heidelberg Cement, PVR, Tata Coffee. इस शनिवार को एचडीएफसी बैंक के भी क्यू टू एस्टिमेट्स आए जो कि काफ़ी अच्छे थे, जहां 20% ग्रोथ देखने को मिली नेट प्रॉफिट में सितंबर क्वार्टर में। और अक्टूबर सीरीज के ऑप्शन डेटा अनुसार निफ्टी में 16,500 से 18,000 की ट्रेडिंग रेंज देखने को मिल सकती है। मैक्सिमम कॉल ओपन इंटरेस्ट 18,000 और उसके बाद 17,500 के स्ट्राइक प्राइस पर, मतलब 18,000 निफ्टी के लिए crucial resistance zone. Maximum put open interest 17,000 और उसके बाद 16,000 के स्ट्राइक प्राइस पर, 17,300 और उसके बाद 18,100 के स्ट्राइक प्राइस पर कॉल राइटिंग देखने को मिला था, जबकि 17,300 और उसके बाद 17,700 के स्ट्राइक प्राइस पर पुट राइटिंग देखने को मिला था। वोलेटिलिटी इंडेक्स 20 लेवल्स के करीब व्यापार करता नजर आया 18.26 पर अक्टूबर 14 को।
आज के लिए इतना ही। लोटस फंड से संपर्क करने के लिए कृपया nine eight two double zero four five nine zero one पर कॉल करें। धन्यवाद और शुभकामनाएं। इस पॉडकास्ट से हमारा डिस्क्लेमर भी जुड़ा हुआ है जो आप W W W dot lotus funds dot com पर देख सकेंगे।